नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Sameer Pathshala में। दोस्तों आज की हमारी इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं John Galsworthy के द्वारा लिखा गया एक प्ले जिसका नाम है दोस्तों Loyalties. इस प्ले को हम इस वीडियो में पूरी तरह से अच्छी तरह से समझेंगे। मैं इसके कैरेक्टर्स और इसकी समरी दोस्तों आपको इसी वीडियो में समझा दूंगा। इस वीडियो के बाद आपको किसी भी दूसरी वीडियो को देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो के अंत तक बने रहें। शुरू करते हैं दोस्तों आज की हमारी वीडियो Loyalties प्ले को लेकर। ठीक है, सबसे पहले मैं आपको इसके कुछ Key Facts बता देता हूं। ये Loyalties प्ले है जो John Galsworthy ने लिखा है, ये 1922 में दोस्तों आया था। John Galsworthy ने अपने इस प्ले के बारे में कहा था, the only play of mine which I was able to say when I finished it, no manager will refuse this. दोस्तों ये लाइन यदि आपसे एग्जाम में पूछी जाए कि ये लाइन किसने कही है या फिर किस प्ले के बारे में कही है, तो आपको आंसर देना है कि ये लाइन John Galsworthy ने कही है अपने प्ले Loyalties के बारे में। इन्होंने कहा है कि मेरा Loyalties जो है वो एक लौता ऐसा प्ले है जिसको मैं किसी भी थिएटर के मैनेजर के पास लेके जाऊंगा तो वो थिएटर का मैनेजर इसको परफॉर्म करने से मना नहीं करेगा। ठीक है, ये लाइन जो बोली है Loyalties के बारे में दोस्तों John Galsworthy ने ही बोली है। It was staged at Saint Martin's Theatre and ran for over a year. दोस्तों ये प्ले जो है सेंट मार्टिन्स थिएटर में तकरीबन एक साल तक बिल्कुल हाउसफुल चला था। ठीक है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है कि ये जो प्ले है Loyalties कौन से थिएटर में परफॉर्म किया गया था, सेंट मार्टिन्स थिएटर में परफॉर्म किया गया था, जहां पर ये एक साल से भी ज्यादा तक दोस्तों हाउसफुल चला था। तो ये थे दोस्तों इसके कुछ Key Facts. अब मैं आपको इसके कैरेक्टर्स के बारे में समझा देता हूं। सबसे पहला कैरेक्टर है दोस्तों इसमें रोनाल्ड डेंसी। इसका दोस्तों रोनाल्ड डेंसी का जो निकनेम है वो रोनी है। रोनी एक रिटायर्ड मिलिट्री ऑफिसर है। इसके कंधे पर दोस्तों डीएसओ का तमगा, मतलब जो मेडल्स दोस्तों मिलते हैं आर्मी ऑफिसर्स को, उनमें से एक मेडल डीएसओ भी है। इसकी फुल फॉर्म है डिस्टिंग्विश्ड सर्विस ऑर्डर। ये जो मेडल है दोस्तों रोनाल्ड डेंसी, जिसका नाम निकनेम जो है रोनी है, उसको मिला हुआ है। ये यूनाइटेड किंगडम के ऐसे ऑफिसर्स को दिया जाता है जिन्होंने किसी ना किसी वार में पार्टिसिपेट किया हो। तो रोनी के पास ये डीएसओ की उपाधि या डीएसओ का जो तमगा है दोस्तों इसके कंधे पर लगा हुआ है।
दूसरा करेक्टर है इसमें फर्डिनेंड डी लेविस। ये दोस्तों एक यहूदी है, ज्यू है फर्डिनेंड डी लेविस। अब रोनी के बीच में और इस डी लेविस के बीच में एक छोटी सी डील होती है, मतलब एक छोटा सा व्यापार होता है। ये रोनी जो है डी लेविस को एक घोड़ी को बेच देता है, घोड़ी नहीं मतलब छोटा बच्चा होता है, फिली होती है, उसको बेच देता है। और यही छोटा सा व्यापार आगे जाकर विवाद बन जाता है इस प्ले में। ये चीजें आपको कहानी जो है समझ में आएगी जब मैं आपको इसकी स्टोरी पढ़ाऊंगा। दोस्तों नेक्स्ट करेक्टर है मेबल डैंसी। ये जो है दोस्तों रोनी की वाइफ है। एक बात आपको याद रखनी है, रोनाल्ड डैंसी जो रिटायर्ड ऑफिसर है आर्मी से, उनका निकनेम रोनी है। मैं इसको रोनी नाम से ही दोस्तों इस प्ले में आपको बताऊंगा, ठीक है। मेबल डैंसी जो है वो रोनी की क्या है दोस्तों, वाइफ है। इसके अलावा नेक्स्ट करेक्टर है दोस्तों चार्ल्स विंसोर। ये एक पार्टी का आयोजन करते हैं, मतलब ये एक पार्टी के होस्ट हैं दोस्तों। इस पार्टी के अंदर रोनी, डी लेविस और ये मेबल डैंसी, ये तीनों के तीनों इसकी पार्टी में जाते हैं और ये विवाद जो है दोस्तों यहीं से इसकी पार्टी से ही खड़ा होता है, ठीक है। और ये विवाद इतना आगे बढ़ जाता है कि रोनी जो है एक वकील को हायर करता है जिसका नाम जैकब ट्विस्डन है। ये वकील है दोस्तों रोनी का, जिसको रोनी हायर करता है। वैसे तो दोस्तों ये एक बहुत ही ईमानदार वकील है। इसके पुरखे इसको ये समझाकर गए हैं कि जब भी हम कोई भी केस किसी के खिलाफ लड़ते हैं तो हमें हमेशा न्याय के पक्ष में रहना चाहिए और जो गुनहगार है उसको सजा दिलवानी चाहिए और जो इनोसेंट पर्सन है उसको हमें हमेशा न्याय दिलवाना चाहिए। तो ये ट्विस्डन जो है बहुत ही अच्छा आदमी है। इसके अलावा दोस्तों पाओलियो रिकार्डोज एक इटालियन आदमी है जो इस रोनी को दोस्तों ब्लैकमेल करता है इस प्ले के अंदर। इसके अलावा इसमें एक और करेक्टर है जिसका नाम है जर्नल कैनेंज। ये दोस्तों रोनी के सुपीरियर हैं, सीनियर हैं दोस्तों। ये रोनी के ऑफिसर जो रोनी को एक सलाह इस प्ले में देते हैं। ये करेक्टर्स दोस्तों सारे के सारे खास करेक्टर हैं इस प्ले के। ये कहानी आपको इन करेक्टर्स से ही समझ में आ जाएगी। तो ये सारे करेक्टर्स मैंने आपको बता दिए। अब शुरू करते हैं दोस्तों इसकी कहानी को। इस प्ले की शुरुआत होती है दोस्तों रोनी से। रोनी जो है एक रिटायर्ड आर्मी ऑफिसर है। जब ये आर्मी में था तो इसकी लाइफ जो है दोस्तों एक्साइटमेंट या फिर वॉर के एडवेंचर से भरी हुई थी। ये जो मिलिट्री में था बहुत खुश था, लेकिन अब ये रिटायर्ड हो चुका है, समाज में आकर रहने लगा है। तो ये इसी तरह के जो एक्साइटमेंट हैं वो ढूंढने की कोशिश कर रहा है समाज में, लेकिन अभी तक इसे कोई भी ऐसा चीज नहीं मिली कि जो इसे ऐसे एक्साइटमेंट या एडवेंचर दे सके। तो रोनी क्या डिसाइड करता है कि ये अपना दिमाग, अपना टाइम जो है लड़कियों और औरतों में व्यतीत करेगा। ये रोनी जो है दोस्तों हर रोज एक लड़की के साथ, एक लड़की या फिर औरत कह सकते हैं, उनके साथ अपनी हर एक शाम को व्यतीत करता है। लेकिन ये सिलसिला दोस्तों ज्यादा लंबे समय तक नहीं चलता, ये इन लड़कियों या औरतों से बहुत जल्दी बोर हो जाता है। और रोनी इसी एक्साइटमेंट को कंटिन्यू रखने के लिए क्या करता है दोस्तों, ये एक अस्तबल बनाता है, मतलब जहां पर घोड़े पाले जाते हैं अस्तबल, ये बहुत ही महंगा अस्तबल बनाता है। रोनी ने अपना बहुत सारा पैसा तो दोस्तों अय्यासी में लड़कियों के पीछे बर्बाद कर दिया है और अब एक इसने बहुत ही महंगा अस्तबल बना लिया है। वो इतना महंगा अस्तबल है जिसे ये अफोर्ड भी नहीं कर पा रहा है। अब रोनी क्या करता है, एक फिली जिसका नाम रोजमेरी है उसे दोस्तों बेचना डिसाइड करता है। अब ये किसे बेचता है, ये Ferdinand de Levis, de Levis मैं इस प्ले के अंदर दोस्तों इसे कहूंगा, ठीक है। रोनी जो है डी लेविस को अपनी फिली जिसका नाम रोजमेरी है उसको बेच देता है और इसके बाद इसका थोड़े दिन तक काम चल जाता है। लेकिन रोनी को दोस्तों इस घोड़े के बिजनेस में भी मजा नहीं आ रहा है। तो रोनी क्या कहता है कि मुझे ये सारे के सारे फालतू के काम छोड़कर एक सीधी सादी अच्छी जिंदगी गुजारनी चाहिए। तो रोनी ये डिसाइड कर लेता है कि अब उसे सीधी सादी और अच्छी जिंदगी गुजारनी चाहिए। तो ये बेकार के सारे के सारे काम छोड़ देता है रोनी और एक अच्छी सी लड़की देखकर शादी कर लेता है मेबल डैंसी नाम की लड़की से। मेबल डैंसी जो है दोस्तों बहुत ही ईमानदार और वफादार लड़की है। किसके लिए? रोनी के लिए। दोस्तों रोनी ने वैसे तो अपना सारा पैसा अय्यासी में उड़ा दिया है, लेकिन अभी भी रोनी ने अपने पास इतना पैसा बचा रखा है कि, कि वो लंदन के बड़े-बड़े क्लब्स में अपनी मेंबरशिप को कंटिन्यू कर सके। दोस्तों ये क्लब्स पर बड़े-बड़े लोग जो पार्टी करते हैं, वो जो भी लोग मेंबरशिप लेते हैं वो उन्हें वीकेंड्स पे पार्टियों में बुलाते हैं। तो रोनी और उसकी पत्नी मेबल डैंसी ये दोनों वीकेंड्स पार्टी में दोस्तों जाते हैं बड़े-बड़े लोगों के यहाँ पर, क्योंकि इनने क्लब की मेंबरशिप को दोस्तों लिया हुआ है। तो दोस्तों इसी तरह की पार्टी का आयोजन करते हैं कौन? चार्ल्स विंसोर। चार्ल्स विंसोर एक पार्टी रखते हैं दोस्तों, और जो पार्टी का आयोजन होता है वो मेल्डन कोर्ट नाम की जगह पर होता है। दोस्तों ये पार्टी के होस्ट हैं चार्ल्स विंसोर, इन्होंने पार्टी रखी है। इन्होंने क्लब के सभी बड़े-बड़े लोगों को इनवाइट किया है, बहुत सारे जहां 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 पर इन्होंने मेंबरशिप ली हुई है, चार्ल्स विंसोर ने भी वहां के सारे मेंबर्स को इनवाइट करते हैं। तो दोस्तों पार्टी में रोनी और उसकी वाइफ मेबल डैंसी भी आते हैं। इसके अलावा दोस्तों पार्टी में फर्डिनेंड डी लेविस भी वहां पर आता है। फर्डिनेंड डी, डी लेविस ने भी मेंबरशिप ली हुई होती है, ये भी चार्ल्स विंसोर की पार्टी में दोस्तों आता है।
फर्डिनेंड डी लेविस का जो अगर बुनियादी हालत देखें तो मतलब स्टार्टिंग में वो बहुत ही गरीब था, उसने अपना बिजनेस चलाया और उस बिजनेस में कामयाब हुआ और आज उसकी गिनती लंदन के बड़े आदमियों में होती है। उसे भी बड़ी-बड़ी पार्टियों में इनवाइट किया जाता है। चार्ल्स विंसोर के यहाँ पर पार्टी शुरू होती है, सारे मेहमान एक दूसरे से मिलना स्टार्ट कर देते हैं। बातचीत के दौरान दोस्तों इस रोनी को पता चलता है कि जो रोनी ने एक घोड़ी फर्डिनेंड डी लेविस को बेची थी वो डी लेविस ने दोस्तों 1000 पाउंड के प्रॉफिट से बेच दी है। जब ये बात रोनी को पता चलता है कि उसने मेरी फिली से इतना ज्यादा प्रॉफिट कमा लिया है तो रोनी को ये सुनकर बहुत ही बुरा लगता है, लेकिन वो अपने दुख को बयां नहीं कर पाता और अंदर ही अंदर डी लेविस से चिढ़ने लगता है। रोनाल्ड डेंसी पार्टी में, रोनाल्ड डेंसी मतलब दोस्तों रोनी, रोनी जिसका नाम है, रोनी पार्टी में इस डी लेविस से एक शर्त लगाता है कि वो 4 फीट ऊंचे बुक केस के ऊपर से कूद सकता है। दोस्तों ये शर्त होती है रोनी और डी लेविस के बीच में। जो रोनी है रिटायर्ड आर्मी ऑफिसर है, 4 फीट ऊंचा जो केस है उसके ऊपर से कूदना रोनी के लिए बहुत ही आसान काम है। ये शर्त लगाता है ये और रोनी डी लेविस के साथ और आसानी से इस शर्त को जीत जाता है। लेकिन डी लेविस दोस्तों ऐसे कामों से बहुत ज्यादा नफरत करते हैं जो चंद पैसों के लिए ऐसे ऐसे बेकार के काम करते हैं। ऐसे लोगों से ये डी लेविस जो है बहुत ही चिढ़ता है और ऐसा ही छोटा काम रोनी ने भी किया है उस 4 फीट ऊंची केस के ऊपर से कूदने की शर्त लगाने का। तो डी लेविस इस हरकत से थोड़ा सा चिढ़ जाता है रोनी की। शाम का समय होता है दोस्तों, चार्ल्स विंसोर की पार्टी यहाँ पर चल रही है। चार्ल्स विंसोर की पार्टी में सभी लोग खाना खा रहे हैं। खाना खाने के बाद सभी लोग सोने के लिए अपने अपने कमरे में चले जाते हैं। चार्ल्स विंसोर भी अपनी वाइफ के साथ सोने के लिए दोस्तों अपने कमरे में चला जाता है। सारे मेहमान भी आराम करने के लिए अपने अपने कमरे में चले जाते हैं। काफी देर रात हो जाती है। रात को अचानक से किसी की चिल्लाने की आवाज आती है। चार्ल्स विंसोर और उसकी वाइफ इन दोनों की आंखें खुलती हैं। वो देखते हैं कि कौन चिल्ला रहा है। ये दोनों बाहर निकलकर आते हैं अपने कमरे से और आकर देखते हैं कि डी लेविस जोर जोर से चिल्ला रहा है और कह रहा है कि उसने अपनी फ्ली को बेचकर जो 1000 पाउंड कमाए थे वो उसके तकिए के नीचे से किसी ने चुरा लिए हैं। अब दोस्तों ये डी लेविस जो है इस पार्टी के होस्ट चार्ल्स विंसोर से कहता है कि आप यहां पर आए हुए अपने मेहमानों की तलाशी लो, जिसने भी मेरे 1000 पाउंड चुराए हैं वो 1000 पाउंड उसके पास निकल आएंगे। लेकिन चार्ल्स विंसोर जो है दोस्तों ऐसा करने से मना कर देते हैं कि मैं अपने यहां पर आए हुए मेहमानों की बेइज्जती नहीं कर सकता, यदि मैं उनकी तलाशी लूंगा तो वो बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाएंगे, इसीलिए मैं उनकी बेइज्जती नहीं करूंगा। तो डी लेविस क्या करता है दोस्तों, जब ये चार्ल्स विंसोर उनकी तलाशी नहीं लेते तो डी लेविस बुला लेता है पुलिस को। पुलिस वहां पर आ जाती है, सभी लोग डी लेविस की आलोचना करने लगते हैं, बुराई करने लगते हैं कि कहते हैं कि इस मुद्दे को बातचीत से निपटाया जा सकता था, लेकिन डी लेविस ने यहां पर पुलिस को बुलाकर अच्छा नहीं किया। रोनी जो है दोस्तों डी लेविस के खिलाफ हो जाता है। रोनी के बाकी दोस्त जो इस पार्टी में हैं वो भी दोस्तों इस डी लेविस के खिलाफ हो जाते हैं कि उसने पुलिस को बुलाकर यहां पर अच्छा नहीं किया है। अब दोस्तों ये रोनी जो है इस डी लेविस पर, इस डी लेविस पर ताना मारते हुए कहता है कि जो डी लेविस है वो एक छोटा आदमी है, बेशक आज इसके पास पैसे आ गए हैं, इसकी गल-, गिनती जो है वो रईस लोगों में होने लगी है, लेकिन यदि हम इसके पास्ट को देखें तो ये एक बहुत छोटा आदमी था, इसकी सोच आज भी छोटी ही है। कभी इसके पिताजी जो है सड़कों पर, इस शहर की सड़कों पर कारपेट बेचा करते थे, आज इसके पास पैसा आ गया तो ये अपने आप को बड़ा आदमी समझता है, लेकिन ये सोच से आज भी बहुत ही छोटा आदमी है। दोस्तों ऐसी बात सुनने के बाद इस डी लेविस को बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ जाता है, क्योंकि रोनी ने इसकी जाति का मजाक उड़ाया है। ये बात बहुत बुरी लगती है किसको, डी लेविस को। अब डी लेविस कहां चला जाता है दोस्तों, क्लब में चला जाता है, जहां से इन्हें मेंबरशिप मिलती है। क्लब में जाने के बाद इस डी लेविस का सामना किससे होता है दोस्तों, रोनी से। रोनी और डी लेविस एक दूसरे को देखना भी पसंद नहीं करते हैं। ये एक दूसरे की शकल से इतनी नफरत करने लगे हैं कि एक दूसरे के सामने भी नहीं आना चाहते। लेकिन जब ये डी लेविस क्लब में पहुंच जाता है जहां से इन्हें मेंबरशिप मिलती है, तो वहां पर रोनी और डी लेविस दोनों को प्रेजेंट होना पड़ता है। रोनी के बारे में डी लेविस वहां पर बोलता है कि रोनी ने उसके 1000 पाउंड को चुराया है जो उसने अपनी फिली को बेचकर कमाए थे। रोनी इस बात को नकार देता है और वो डी, डी लेविस को, यानी कि रोनी दोस्तों डी लेविस को चैलेंज करता है कि तुम ज्यादा मत बोलो, यदि तुम फालतू बोलोगे तो मैं तुम्हें मारूंगा, या फिर तुम मुझसे लड़ाई कर लो, एक ड्यूल के लिए चैलेंज करता है इसे। लेकिन दोस्तों आजकल पढ़े लिखे लोगों में दोस्तों लड़ाई नहीं होती। लड़ाई वो किस तरह की लड़ते हैं, या तो वो बातचीत से ही मुद्दे को सोल्व कर लेते हैं या फिर कोर्ट के थ्रू केस लड़ते हैं, इस तरह की लड़ाई होती है। तो दोस्तों यहां पर इस तरह की बात होकर डी लेविस की जान बच जाती है, क्योंकि यदि रोनी लड़ाई करता तो रोनी डेफिनेटली इस लड़ाई को जीत जाता और फर्डिनेंड डी लेविस को हार का सामना करना पड़ता।
अब क्लब से ही दोनों लोग अपने अपने घर चले जाते हैं। दोस्तों रोनी आकर कहता है अपनी वाइफ से कि हमें ये शहर छोड़ देना चाहिए, यहाँ के लोग हमारे लिए अब ठीक नहीं रहे हैं। तो दोस्तों ये मेबल डैंसी जो है अपने पति रोनी से कहती है कि नहीं, यदि हम अभी शहर छोड़कर जाएंगे तो सभी ये लोग सोचेंगे कि हमने ही 1000 पाउंड को चुराया है और मैं नहीं चाहती कि मेरे पति पर कोई भी दाग लगे। अगर हम ये शहर छोड़कर जाते हैं तो सभी लोग यही मानेंगे कि हम लोगों ने ही चोरी की है, तो यदि हम छोड़ के जाना भी चाहते हैं इस शहर को तो कुछ समय बाद चले जाएंगे। रोनी इस बात को मान लेता है कि हाँ, यदि हम अभी छोड़कर जाते हैं तो सभी लोग हमें दोषी मानेंगे और यही मानेंगे कि 1000 पाउंड हमने ही चुराए हैं। अब दोस्तों रोनी ये डिसाइड करता है कि ठीक है, हम इस शहर को छोड़कर तो नहीं जा रहे हैं, लेकिन मैं अब इस डी लेविस के ऊपर मानहानि का केस लगाऊंगा कि उसने मेरी इज्जत को खराब किया है, इसलिए मैं इस डी लेविस के ऊपर मानहानि का केस लगाऊंगा। अब ये रोनी जाता है दोस्तों एक वकील हायर करने के लिए, और वकील कौन सा हायर करता है, वो जैकब ट्विस्डन, जो बहुत ही ईमानदार वकील हैं और हमेशा न्याय की लड़ाई लड़ते हैं। लेकिन ये दोस्तों रोनी का जो केस ले लेते हैं ये बहुत ही गलती करते हैं, ये अपने जिंदगी की सबसे बड़, बड़ी गलती करते हैं रोनी का केस लेकर, क्योंकि सच्चाई तो ये है कि रोनी ने ही दोस्तों 1000 पाउंड को चुराया है और ये ट्विस्डन इस केस को लेकर बहुत बड़ी गलती कर देते हैं, क्योंकि ये रोनी को बचाने की कोशिश करेंगे और ये एक गलत केस लड़ने जा रहे हैं। अब मैं आपको एक रीजन बता देता हूं कि रोनी ने इतने बड़े-बड़े क्लब्स की मेंबरशिप लेने के बावजूद 1000 पाउंड की चोरी क्यों की है। इसके पीछे एक राज है दोस्तों, क्योंकि इस रोनी के संबंध फिजिकल रिलेशन एक लड़की के साथ थे, एक इटालियन लड़की के साथ थे, जो रिलेशन ये शादी के पहले रखता था। वो किसकी बेटी थी दोस्तों? पाओलियो रिकार्डोस की बेटी थी, ठीक है, इस बंदे की बेटी थी जिसके साथ रोनी के रिलेशन थे। अब ये उस लड़की का बाप है, ये रोनी को बार-बार धमकी दे रहा है कि तुमने यदि मेरी बेटी को जीवन व्यतीत करने के लिए पैसे नहीं दिए तो मैं ये सारी बातें जाकर तुम्हारी पत्नी मेबल डैंसी को बता दूंगा और तुम्हारी पत्नी तुम्हें छोड़ देगी। तो दोस्तों रोनी को पैसों की जरूरत थी, इसीलिए रोनी ने दोस्तों फर्डिनेंड डी लेविस के 1000 पाउंड चुराकर इस रिकार्डोस को दे दिए ताकि ये पैसे अपनी बेटी को जाकर दे सके और कुछ भी मेबल डैंसी को पता ना चले। कुछ समय बीतता है दोस्तों, रोनी का वकील जो है जैकब ट्विस्डन, इसको ये बात पता चलती है कि रोनाल्ड डैंसी मतलब कि रोनी ने ही दोस्तों 1000 पाउंड को चुराया है। तो ये रोनी को दोस्तों एक सलाह देता है। क्या सलाह देता है कि तुम अपना मानहानि का जो केस है वो वापस ले लो और इस शहर को जितनी जल्दी हो सके छोड़कर चले जाओ।
इसी पर दोस्तों रोनी के सीनियर जिनका नाम जनरल कैनन्ज है वो भी आगे आते हैं मदद के लिए रोनी की और कहते हैं कि हाँ, यदि तुम्हारी गलती है रोनी तो तुम शहर को छोड़कर चले जाओ और मैं तुम्हें स्पेनिश वार फौजियों के जो घर हैं उनमें से एक घर दिलवा दूंगा, मैं तुम्हारी मदद करूंगा, तुम मेरी बात मान लो रोनी और इस शहर को छोड़कर, इस देश को छोड़कर यहां से चले जाओ। तो दोस्तों रोनी जो है अपने सीनियर की बात मान लेता है, लेकिन वो अभी भी अंदर ही अंदर घुट रहा है कि उसने अपनी पत्नी मेबल डैंसी के साथ धोखा किया है, उसका विश्वास तोड़ा है चोरी कर कर, क्योंकि मेबल डैंसी को पूरा विश्वास है कि उसका पति ऐसा काम नहीं कर सकता। अब दोस्तों ये रोनी जब सारा काम बिगड़ता ही जा रहा है, इस देश को छोड़ने ही जा रहा है अब, तो ये डिसाइड करता है कि ये सारी की सारी सच्चाई अपनी पत्नी मेबल डैंसी को बता देगा। रोनी दोस्तों आता है किसके पास? अपनी पत्नी मेबल डैंसी के पास आता है और उसे बता देता है कि हाँ, वो 1000 पाउंड जो है मैंने ही चुराए हैं और वो पैसे मैंने रिकार्डोस को दिए हैं, जिसकी बेटी के साथ मेरे इलीगल जो संबंध थे, इलीगल रिलेशन मेरे रहे हैं शादी से पहले, वो मुझे ब्लैकमेल कर रहा था, इसीलिए मैंने वो पैसे चुराकर उसको दे दिए हैं। पहले तो दोस्तों इस मेबल डैंसी को भरोसा ही नहीं होता कि रोनी इतना बड़ा होकर मतलब चोरी कर सकता है, एक बड़ा रईस आदमी होकर चोरी कर सकता है। उसने 1000 पाउंड चुराकर एक आदमी को दे दिए हैं। लेकिन ये जब बात रोनी ही एक्सेप्ट करता है कि हाँ मैंने ही पैसे चुराए हैं, तो दोस्तों ये मेबल डैंसी कहती है कि यदि तुम इस शहर को छोड़कर, इस देश को छोड़कर कहीं भी जाना चाहते हो तो मैं किसी भी हालत में तुम्हारे साथ रह लूंगी और मैं तुम्हारे साथ चलने के लिए तैयार हूं। अब दोस्तों मेबल डैंसी और रोनी इस शहर को छोड़कर, इस देश को छोड़कर जाने की तैयारी करने लगे हैं, लेकिन तभी एक पुलिस का आदमी आता है और आ, आकर वो रोनी को गिरफ्तार करने की बात दोस्तों करता है। रोनी तभी अपने कमरे की तरफ दौड़ पड़ता है। वहां पर वो कहता है कि मेरे कमरे में आकर मुझे गिरफ्तार कर लो। तो रोनी दोस्तों अपने कमरे में जाता है और अपनी पिस्तौल निकालता है और खुद को गोली मार लेता है। मतलब रोनी जो है इस बेइज्जती को ज्यादा नहीं संभाल पाएगा, इसीलिए वो अपने आप को दोस्तों गोली मारकर आत्महत्या कर लेता है। इसी के साथ दोस्तों ये प्ले खत्म हो जाता है। I hope ये कहानी आपको दोस्तों समझ में आई होगी। मिलते हैं अगली कहानी में, तब तक के लिए जय हिंद।